Hello guys, welcome to the factualstudies। आज का हमारा टॉपिक है indifference curve analysis. ठीक है, ये हमारा इकोनॉमिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें हम कंज्यूमर का बिहेवियर जानेंगे through the indifference curve analysis. अभी हम इसका मीनिंग जानते हैं कि indifference curve होता क्या है। An indifference curve is a locus of all such points which show different combination of two commodities which yield equal satisfaction to the consumers. Indifference curve के ऊपर क्या होगा, एक indifference curve बना दी जाएगी, उस पर हर पॉइंट्स को मतलब डिफरेंट कॉम्बिनेशंस को देखा जाएगा टू कमोडिटीज की कि हमें कहाँ पे इक्वल सेटिस्फेक्शन मिल रही है, हम कहाँ पे पूरे सेटिस्फाई हैं। ठीक है, अब इसकी डेफिनेशन से देखते हैं। एक सिंगल indifference curve क्या शो करती है, different combination of X and Y. X and Y समझ लो कि एप्पल एंड ऑरेंजेस है। ठीक है, दो कॉम्बिनेशंस को वो शो करेगी और बताएगी कि हम कहाँ पे एक कंज्यूमर कहाँ पे इक्वल सेटिस्फेक्शन उसको मिल रही है, मतलब कहाँ पे एप्पल का कॉम्बिनेशन, फॉर एग्जांपल 4 यूनिट्स हैं, वो मैं शेड्यूल के साथ बताती हूँ आपको, तो हमें कहाँ पे कंज्यूमर जो है वो सेटिस्फाई हो रहा है। अभी हम इंडिफरेंस शेड्यूल को देखते हैं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि एक्चुअल में indifference curve है क्या। इंडिफरेंस शेड्यूल बता रखा है कि कॉम्बिनेशन से रखे हैं एप्पल एंड ऑरेंजेस की ए बी सी डी। ठीक है, ये एग्जाम्पल है, आप कैसे भी ले सकते हो, ई एफ जी एच भी ले सकते हो। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ले लिए, यहाँ पे एप्पल और यहाँ ऑरेंजेस, क्योंकि मैं दो कॉम्बिनेशंस की बात कर रही हूँ। 4 यूनिट्स हैं, देखो एक कॉम्बिनेशन में मैंने 1 एप्पल लिया और 10 ऑरेंजेस लिए, पता चल रहा है आपको। सेकंड, सेकंड कॉम्बिनेशन में मैंने किया क्या, 1 मोर एप्पल की यूनिट्स लेने के लिए मुझे ऑरेंजेस की सम यूनिट्स को लॉस्ट करना पड़ा। ठीक है, 7 यूनिट्स हो गई। अगर मैं एक एप्पल और लेती हूँ, जैसे मैंने 2 एप्पल हो गई, अगर मैं 2 एप्पल की यूनिट्स खरीद रही हूँ तो मुझे 3 यूनिट्स जो हैं ऑरेंजेस की छोड़नी पड़ रही है। ठीक है, अब नेक्स्ट में देखो, जब मैं 3 यूनिट्स ले रही हूँ एप्पल की तो मुझे 5 ऑरेंजेस खरीदने पड़ रहे हैं, कितनी लॉस्ट हुई, 2 यूनिट्स लॉस्ट हुई। क्लियर। अच्छा, डी में क्या हुआ, 4 यूनिट्स मैंने एप्पल की खरीदी तो मुझे 4 ऑरेंजेस खरीदने पड़े, कितने छोड़ने पड़े, 1 यूनिट्स ऑरेंजेस की छोड़ने पड़े। अभी आप देखो कि टोटल यूटिलिटी कहाँ पे क्या आ रही है। इन दोनों की मैं अगर टोटल यूटिलिटी गेन करूं, मतलब हमारी सेटिस्फेक्शन गेन करूं, तो 10 और 1 इसका कॉम्बिनेशन 11 का हो गया, दोनों का क्या हुआ 9, 5 और 3 8, 4 और 4 8। अब ये देखो, अगर मैं देखो एप्पल के 3 मैंने अगर यूनिट्स खरीदे हैं तो मुझे 5 ऑरेंजेस खरीदने पड़े, इस कॉम्बिनेशन में भी मेरे टोटल यूटिलिटी सेम है। और सेकंड जो डी वाली है उसमें भी 4 यूनिट्स एप्पल के और 4 ऑरेंजेस के लेती हूँ तो यहाँ पे भी मेरी टोटल यूटिलिटी सेम है। तो यहाँ आके क्या हो गया, अगर मैं इसके बाद जाती हूँ तो मेरी जो यूटिलिटी है वो कम होनी शुरू हो जाएगी। क्लियर है। अभी मैं इसको एक कर्व के साथ समझाती हूँ। देखो यहाँ पे मैंने ऑरेंजेस ले लिए हैं और यहाँ पे मैंने एप्पल्स ले लिए हैं। क्लियर।
अभी मैंने क्या किया, ऑरेंजेस की मैंने टेन यूनिट्स ले ली हैं और मैंने एप्पल्स की फोर यूनिट्स ले ली हैं, क्योंकि फोर कॉम्बिनेशंस के हिसाब से मैंने यहाँ पे फोर थे एप्पल्स, ठीक है, तो फोर ले लिए हुए हैं। अभी आप देखोगे जब मैं फर्स्ट यूनिट खरीद रही हूँ एप्पल की तो टेन यूनिट्स मैं ले रही हूँ ऑरेंज की, दो यूनिट्स अगर मैं एप्पल की ले रही हूँ तो सेवन यूनिट्स ऑरेंज की है। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशन मैंने चार कॉम्बिनेशंस बना लिए, देखो one two three four, then इसको JOIN कर देंगे, ये हमारी क्या है, indifference curve है। क्लियर? ये बहुत ईजी थी, बस एक डिफरेंट एक indifference curve मैं आपको वही स्टार्टिंग में बताया कि जो indifference curve डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बताती है दो प्रोडक्ट्स के, तो उसको हम बोलते हैं indifference curve. ठीक है, अब ये चार कॉम्बिनेशंस मैंने आपको बताए जिसमें मेरी दो जो हमारे कॉम्बिनेशन थे सी और डी, यहाँ पे मेरी जो सेटिस्फेक्शन थी वो हमारी बिल्कुल सेम थी, टोटल यूटिलिटी जो थी वो सेम थी। इस कर्व को और क्या बोलते हैं हम, आइसो यूटिलिटी कर्व भी बोलते हैं। हमें पता होना चाहिए कि indifference curve को हम और क्या बोलते हैं, आइसो यूटिलिटी कर्व। क्लियर है? अभी हम नेक्स्ट करते हैं। मैंने मेन हमारा क्वेश्चन ही यही है कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को जानेंगे हम through the indifference curve analysis. Clear? अब कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होता क्या है हमें ये पता हो। हर कंज्यूमर क्या चाहता है, अगर हम अपनी भी बात करें तो एवरी कंज्यूमर क्या चाहता है कि हमें मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल सके और है ना, out of his given expenditure, जितना भी मैं खर्च करूँ उसी में मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जाए। एक कंज्यूमर क्या करता है, अ कंज्यूमर में फाइंड आउट, कंज्यूमर ये किससे फाइंड आउट कर रहा है, with the help of indifference curve analysis. Indifference curve के थ्रू कंज्यूमर फाइंड आउट कर रहा है कि वो कितने स्पेंड करे अपनी लिमिटेड इनकम, कित-, किस पे, on the combination of different goods. ठीक है, वो कैसे अपनी लिमिटेड इनकम को स्पेंड करे डिफरेंट गुड्स पे ताकि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल सके। ठीक है, अभी मैं बताती हूँ, ये तो था कि हमें क्या कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या होता है, मतलब हर कंज्यूमर क्या चाहता है कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जाए, कैसे मिले, वो कैसे फाइंड आउट करता है, through the indifference curve. Clear? तो when a consumer is getting maximum satisfaction, जब कंज्यूमर अपन उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल जाती है किससे, out of a limited income के साथ, वो लिमिटेड इनकम के साथ जो भी खर्चा करते हैं उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिल गई, तो he is said to be in equilibrium. वो कहाँ पे है, एक इक्विलिब्रियम पॉइंट पे है। क्लियर? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होता क्या है वो आपको पता चल गया। मेन उसका पॉइंट ही ये है कि वो लिमिटेड इनकम से लिमिटेड एक्सपेंडिचर करके जब वो अपने मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन पा लेता है, that is a consumer equilibrium. Clear? अभी देखो इसकी थोड़ी बहुत अजम्पशंस हैं, जो हम अजम्पशंस क्या होती हैं जिससे हम मान के चलते हैं कि ये ऐसा होगा तभी ये कर्व बन पाएगी, तभी ये पॉसिबल है, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है।
अगर price of the goods are constant, अगर प्राइजेस गुड्स के कांस्टेंट है तभी ये पॉसिबल है, तभी ये कर्व बन पाएगी, तभी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम हो पाएगा through the indifference curve. Consumer income is also constant. Consumer, अब मेरी बात सुनो, अगर कंज्यूमर की इनकम ही बढ़ गई तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे प्राइजेस बढ़े चाहे प्राइजेस घटें, वो चाहे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन ज़्यादा खर्च करके भी ले सकता है। ठीक है, ये हम बात कर रहे हैं जो रैशनल कंज्यूमर की, जो एक आप पता है कि रैशनल कंज्यूमर क्या होता है। रैशनल कंज्यूमर होता है कि वो यही चाहता है कि लिमिटेड इनकम से अपनी मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन पा सके। अगर वो ज़्यादा खर्च कर सकता है तो फिर फ़ायदा ही क्या है, वो रैशनल कंज्यूमर नहीं हुआ, फिर तो ये इंडिफरेंस का पता ही नहीं चलती, एजम्पशन हो ही नहीं सकती उसकी। ठीक है, consumer is fully aware of indifference cap, indifference map. तो कंज्यूमर जो है वो फुली अवेयर होना चाहिए on the indifference of the indifference map, मतलब कि उसको पता होना चाहिए कि हम इंडिफरेंस मैप के थ्रू क्या करते हैं, कैसे कैसे कॉम्बिनेशंस लेके आप मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन ले सकते हैं। गुड्स जो है वो डिविजिबल होनी चाहिए, ऐसा ना हो पॉइंट्स में लें 0.5, 2.5, ऐसे हम अपनी सेटिस्फेक्शन को नहीं देख सकते, डिविजिबल गुड्स होने चाहिए। Perfect competition in the market, perfect competition in the market में क्या है, परफेक्ट कंपटीशन होता है many buyers and many sellers, खरीदने वाले भी ज़्यादा हो और बेचने वाले भी ज़्यादा हो, तभी ये हम consumer equilibrium through indifference curve कर सकते हैं। अगर एक ही बायर है तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो जो भी चार्ज करेगा, जो भी बेचेगा और हमें चाहिए तो हमें खरीदना पड़ेगा ही पड़ेगा, चाहे वो कितने भी प्राइस पे बेचे। क्लियर। अब इसकी कंडीशंस क्या है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, फर्स्ट कंडीशन है price line should be tangent to the indifference curve. अभी मैं आपको बताती हूँ प्राइस लाइन होती क्या है। प्राइस लाइन होती है ऐसे इस शेप में होगी आपकी प्राइस लाइन, ये चीज़ है, ये जो है वो डिफरेंट कॉम्बिनेशन शो करती है। ठीक है, डिफरेंट कॉम्बिनेशन क्या है, ए में हमारे, जब हमारे पास एक लिमिटेड इनकम है, फॉर एग्जांपल मेरे पास इनकम है फोर रुपीज़, ठीक है, फोर रुपीज़ अगर मेरी इनकम है, क्लियर, और एप्पल का प्राइस है रुपीज़ वन और ऑरेंज का प्राइस है फिफ्टी पैसे। अब मैं कैसे डिफरेंट कॉम्बिनेशंस करूं कि मेरी इनकम भी पूरी खर्च हो जाए और मैं दोनों चीज़ें खरीद सकूं। क्लियर है। अगर मेरे एप्पल का प्राइस वन है और ऑरेंज का प्राइस फिफ्टी पैसे है तो फोर रुपीज़ इनकम मैं कैसे खर्च करूं डिफरेंट कॉम्बिनेशन ऑफ गुड्स ताकि मैं परचेज कर सकूं। तो ये डिफरेंट कॉम्बिनेशंस होंगे जिसमें मैं एप्पल एंड ऑरेंजेस खरीदूंगी, that is a price line. Clear. तो वो फर्स्ट कंडीशन में क्या बोल रहा है, price line should be tangent to the indifference curve. Tangent होता है कि कट हो जाए जहाँ से। जब मैं indifference curve बनाऊंगी तो आप देखना जो मेरा ई पॉइंट हो गया, ई मीन्स इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा, वो टेंजेंट होगा indifference curve. Indifference curve उस पर कटेगी, ठीक है, कट होगी। अभी मैं बताऊंगी जब मैं कर्व बताऊंगी आपको, ठीक है। That is M R S X Y is equal to P prices of the X and that, uh, by P prices of Y. M R S क्या होता है? एम आर एस होता है मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन।
इसका मतलब ये होता है कि जब हम एप्पल को ख़रीदना चाह रहे हैं, जैसे मैंने अभी ये यहाँ पे था, यह जो indifference curve है वो बेसिक इस पे है एम आर एस पे, marginal rate of, marginal rate of substitution. तो जब हम एप्पल की एक यूनिट खरीदना चाह रहे हैं, अगर वन मोर यूनिट अगर एप्पल की खरीदना चाह रहे हैं तो ऑरेंजेस की हमें, हमें लॉस्ट करनी पड़ती है। यूटिलिटी अगर हम गेन करना चाहते हैं एप्पल की तो ऑरेंजेस की हमें लॉस्ट करनी पड़ती है। तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन यही कहता है कि हम बिना अपने किसी को चेंज किए, बिना अपनी सेटिस्फेक्शन को चेंज किए हुए, अब आप मेरे को मेरी बात सुनो, सेटिस्फेक्शन तो हमारी मिली जा रही है हमें अगर हम कॉम्बिनेशन खरीद रहे हैं, बट क्या हो रहा है अगर एप्पल की यूनिट्स खरीदना चाह रहे हैं तो ऑरेंजेस की जो यूटिलिटी है या जो यूनिट्स हैं वो लॉस्ट करनी पड़ रही है। तो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन यही कहता है कि जितनी हम गेन कर रहे हैं और जितनी हम लॉस्ट कर रहे हैं तो, तो फिर ये चीज़ है। अब indifference curve क्या है? सेकेंड है हमारा indifference curve should be convex to the point of origin. कहता है indifference curve हमारा जो है कन्वेक्स होना चाहिए ओरिजिन। ओरिजिन क्या होता है, मैं जब कर्व बनाऊंगी तो बताऊंगी ओरिजिन कहाँ पे लेते हैं। ओरिजिन ये मैं यहीं पे बताती हूँ, ये हमारा ओरिजिन होता है। क्लियर है? जो ये होनी चाहिए वो हमारी कन्वेक्स होनी चाहिए, must be convex to the point of origin, cut करे ना कि कनकेव हो। क्लियर है? नेक्स्ट हमारा फर्स्ट पॉइंट है price line should be tangent to indifference curve. अभी देखो मैंने आपको फर्स्ट कंडीशन यही बताई कि price line should be tangent to the indifference curve. ठीक है, अभी मैं इसको एक्सप्लेन करती हूँ कैसे। ये देखो यहाँ पे मैंने ऑरेंजेस ले लिए, यहाँ पे मैंने एप्पल्स ले लिए। आपको ज़रूरी नहीं है आपको यूनिट्स यहाँ पे लिखनी है, अगर आप नहीं भी लिखते तो भी इट्स ओके है। हमें मेन कर्व सही होनी चाहिए। ये मैंने प्राइस लाइन ली जो मैंने अभी आपको बताई कि प्राइस लाइन क्या है, ये डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ले रखे हैं। क्लियर? अच्छा, ये जो मैंने बनाई है आपको दिख रहा है ये डी पॉइंट वाली, ये जो मैंने बनाई है आईसी कर्व है ये। क्लियर है? आईसी मीन्स indifference curve. तो ये देखो ये हमारा ये कॉम्बिनेशन है, एक मैंने नीचे कर्व बना ली, एक मैंने ऊपर बना ली, तीन कर्व्स बना ली मैंने, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। जो ये वाला पॉइंट है ना वो मेरा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट है। कैसे? अब आप पूछोगे कि ये भी तो हो सकता है, यहाँ पे भी कट हो रही है, यहाँ पे। अब मेरी बात सुनो, सी डी ई तीनों ही हमारे डिफरेंट कॉम्बिनेशंस है एप्पल एंड ऑरेंजेस के। फॉर एग्जांपल ले लो, एप्पल एंड ऑरेंजेस के थ्री कॉम्बिनेशंस है, बट हमारा डी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम ऐसे क्यों है? क्योंकि जो हमारा सी और ई कॉम्बिनेशन है ना वो हमारा ये जो मेन जो हमारी हाईएस्ट कर्व है indifference curve उससे हमारा नीचे है, इस पे हमारे जो है वो कट नहीं हो रही है, कट तो हो रही है बट टेंजेंट नहीं है, टेंजेंट है बट बीच में से नहीं है, मिडल में से नहीं है, और ये हाईएस्ट indifference curve है और ये कम है। अगर मैं यहाँ पे ले लेती हूँ फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं ये कॉम्बिनेशन यूज़ करती हूँ या फिर सी कॉम्बिनेशन यूज़ करती हूँ तो मुझे सेटिस्फेक्शन मिलेगी बट मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाएगी। और कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बात ही किस चीज़ का करता है कि हम लिमिटेड इनकम खर्च के हम अपने मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन पा सके, तो डी हमारा मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन देगा। तो डी हमारा कंज्यूमर इक्विलिब्रियम है। जो आई सी थ्री आप देखोगे इस पर कोई कॉम्बिनेशन नहीं है, इसलिए हमने इसकी बात ही नहीं की। तो it means that consumer equilibrium point is the point of tendency of price line, जो प्राइस लाइन को कट करे। क्लियर? अब ये प्राइस लाइन है, ये प्राइस लाइन थी ए बी, प्राइस लाइन को इसने बीच में से कट किया, तो उसका मतलब ही यही है कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम वो पॉइंट है जो प्राइस लाइन को टेंजेंट करे, टेंडेंसी को काटे और उसको एंड indifference curve को भी कट, तो indifference curve को भी बीच में से उसने कट किया है। मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन मैं आपको बता चुकी हूँ। क्लियर? ये थी हमारी price line should be tangent to the indifference curve. Next, next indifference curve must be convex to the convex to the origin. जो indifference curve है वो कन्वेक्स होनी चाहिए टू द ओरिजिन से। देखो कैसे, अभी मैं कर्व बताती हूँ। कर्व में क्या होगा, प्राइस लाइन ही लेंगे हम, ठीक है, क्योंकि प्राइस लाइन पे बेस है। एक कर्व मेरी ऐसे को बन रही है और एक कर्व मेरी ये वाली बन रही है। ये आईसी ले ली और ये आईसी वन ले ली। क्लियर? यहाँ ऑरेंजेस, यहाँ एप्पल। indifference curve में आप दो कॉम्बिनेशंस लोगे, आप कुछ भी कॉम्बिनेशंस, ये मैं एप्पल और ऑरेंजेस लेके चल रही हूँ, आप मैंगो भी ले सकते हो, स्ट्रॉबेरी ले सकते हो, जो आपका मन करे आप ले सकते हो, ठीक है। एक मैंने पॉइंट ऐसे लिया और एक मैंने ये लिया। अब मेरी बात सुनो, ये भी कॉम्बिनेशन है और ये भी कॉम्बिनेशन है, बट जो ये ई पॉइंट है ना, ये हमारा कनकेव टू द ओरिजिन है, ठीक है। आपको पता है कि जो हमारी कर्व है, कब हमारे पास indifference curve या मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन होती है, जब प्राइस लाइन टेंजेंट हो। मैंने फर्स्ट कंडीशन में यही पढ़ा। तो ये वाली पॉइंट जो है वो टेंजेंट है, कट कर रही है और हाईएस्ट indifference curve है, कन्वेक्स टू द ओरिजिन है, ना कि कनकेव टू द ओरिजिन है। अभी मैं इसका मीनिंग बताती हूँ कैसे। इसका मतलब क्या है, it means that M R S of goods X, मान लो apple, for goods Y oranges should be diminishing. जो हमारा इसका मतलब है कन्वेक्स का कि डिमिनिशिंग होना चाहिए। डिमिनिशिंग का मतलब समझ गए, अगर मैं एप्पल की यूनिट्स खरीद रही हूँ, एक और यूनिट्स खरीदती हूँ तो ऑरेंज के कम होने चाहिए, ये नहीं है कि वो भी साथ में बढ़े, ठीक है। तो एम आर एस बेस ही इस पे है कि लॉ ऑफ डिमिनिशिंग पे, कि एक प्रोडक्ट खरीद रही हूँ तो दूसरा कम होना चाहिए। If at the point of equilibrium IC is concave, क्या होनी चाहिए, आईसी जो है if at the point of equilibrium, अगर पॉइंट जो इक्विलिब्रियम का है उस पर आईसी कनकेव करे, जबकि कन्वेक्स करनी चाहिए। आपको पता है सेकंड कंडीशन ही हमारी कन्वेक्स वाली है, कनकेव करे नॉट कन्वेक्स करे, तो जो वो है वो परमानेंट इक्विलिब्रियम नहीं है। हम परमानेंट उस सिचुएशन पे नहीं रहेंगे हमेशा, मतलब उसमें हमेशा मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी अगर हमारा पॉइंट कनकेव है, मस्ट बी कन्वेक्स नहीं है। क्लियर? वो यही बोल रहा है अगर हमारा जो इक्विलिब्रियम पॉइंट है, ठीक है, वो कनकेव हो ना कि कन्वेक्स हो ओरिजिन से, तो वो हमारी परमानेंट इक्विलिब्रियम सिचुएशन नहीं है, पोजीशन नहीं है, ठीक है।
इस फिगर में the consumer is in equilibrium at the point E one. मैंने आपको यही बोला ना, ई वन पॉइंट पे वो क्या है, इक्विलिब्रियम है, ठीक है। और I C one curve at point E one पे प्राइस लाइन जो है A B is tangent to the I C. आपको पता है इस पे ये जो प्राइस लाइन है वो कट कर रही है, मानना मेरे को ये भी कट कर रही है, आप यही कहोगे कि यहाँ पे भी कट हो रहा है और यहाँ पे भी कट हो रहा है, बट ये कनकेव है और ये कन्वेक्स टू द ओरिजिन है। क्लियर, ठीक है। A B is a tangent to the I C curve which is convex to the point of origin, जो क्या है, कन्वेक्स है ओरिजिन के पॉइंट से। क्लियर है। ये तो हमारा हमने जाना कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या है through the indifference curve analysis. Different combination of goods देखे जिसमें हमें मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलती है out of this limited income के साथ। ठीक है, मुझे होप है कि आपको ये सारा समझ आ गया होगा। आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching video.